जय हिंद और वंदे मातरम दोस्तों। आपको अगर आपको अपने घर पर ना White Cement apply करना है और दोस्तों आप लोग चाहता है कि बाहरी दीवार जो हमारा होता है उसी में हम लोग White Cement apply करेंगे, क्योंकि हमें किसी ने कहा है कि बाहरी दीवारों पर वॉल पुट्टी करने से वॉल पुट्टी में क्रैक्स आ जाता है और सीलन पापड़ी भैया लग जाता है। और दूसरी तरफ वॉल पुट्टी अप्लाई हो जाने के बाद दोस्तों उसका कॉस्ट भी यानी कि खर्चा ज़्यादा होता है। और हम लोग चाहता है कि हम अपनी दीवार पर इसलिए White Cement का अप्लाई करेंगे ताकि ये प्रॉब्लम से मुक्त हो सके। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, चाहे आप लोग White Cement हो या फिर वॉल पुट्टी हो, अगर एक्सटीरियर दीवारों पर अप्लाई करते समय कुछ भी गड़बड़ी किया तो चाहे White Cement हो या फिर वॉल पुट्टी हो, दोनों ही दोस्तों पापड़ी बन के निखर जाएगा। अब आज की इस वीडियो का हमारा टॉपिक यही है कि एक्सटीरियर दीवारों पर White Cement को, वॉल पुट्टी को हम लोग नहीं करेंगे, White Cement को अप्लाई करेंगे बाहरी दीवारों पर। तो वो तरीका है क्या? एक्चुअल में जो तरीका है दोस्तों वो असल में सभी लोगों को मालूम ही नहीं होता है कि White Cement लगाने का एक तरीका होता है क्या है। सबसे पहले बता दूं कि White Cement जो होता है वो सीमेंट की जैसा ही होता है, लाइक एसएससी, डालमिया, अंबुजा जो हमारा सीमेंट होता है ना, उस सीमेंट का जितना गुण होता है White Cement पर भी उस तरह की ही दोस्तों गुण होता है, भले ही White Cement पर पॉलीमर मौजूद हो। अब सवाल है कि एक्सटीरियर दीवारों पर, ये हमारी बाहर का दीवार है प्लास्टर का, इसमें पानी का झपटा भी कभी कभार आएगी या फिर धूल मिट्टी तो अटैक हो गई बाहरी दीवारों पर, तो इसे हमें White Cement करने के बाद एक लंबे समय तक चले और हमारा White Cement इस तरह से हाथ लगाने से भी कुछ भी प्रॉब्लम ना हो, तो वो तरीका है। सबसे पहले दोस्तों जब भी आप लोग White Cement को अप्लाई करने के लिए दिमाग पर सोचेंगे तो एक अच्छा कंपनी का White Cement ही आपको खरीदना होगा। और अगर आप लोग कहेंगे कि आप एक White Cement का नाम बताइए जो कि हम लोग खरीद सकता है, दोस्तों White Cement काफ़ी कंपनी का अच्छा अच्छा है, लेकिन अगर एक या दो जैसे लाइक बिरला हो या फिर जेके हो, इस ये सब कैटेगरी हमारे फेवरेट है दोस्तों। अब सभी का अलग अलग तरीका होता है भैया, ये दोनों अप्लाई करने के बाद हमें अच्छा रिजल्ट मिला है, इसलिए दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ। अब White Cement आप बाहर बाजार से लेके आ गया, White Cement का प्राइस भी जानिए, अप्रोक्स 50 किलो की बैग का प्राइस बारह सौ रुपये के बीच में आपको आराम से मिल जाएगा। और 50 किलो में आपको लगभग साढ़े सात सौ स्क्वायर फीट कवर बिल्कुल भी हो जाएगा, परेशानी वाली बात नहीं है। तो जिस बाहरी दीवारों पर आप लोग White Cement करेंगे अप्लाई, सबसे पहले टारगेट आपको करना क्या है, मान लो ये प्लास्टर का आपका दीवार है, इसको आपको White Cement करना है, तो भैया एक कोट इस पर पानी का छिड़क दो, तराई कर लो। अब बहुत सारे लोग हमें कमेंट करता है भैया कि तराई होता है क्या होता है, क्यूरिंग क्या होता है। दोस्तों तराई का मतलब होता है पानी से भिगोना, ठीक है, क्यूर करना। तो पानी से इस वाल को आपको अच्छे से भिगो देना है। भिगोने के बाद अब आपको बाहरी दीवारों का White Cement को मिक्सिंग करना है। मिक्सिंग रेशियो क्या होना चाहिए, क्योंकि पानी के साथ White Cement मिक्स होता है, जाहिर सी बात है। एक किलो White Cement में पौने एक लीटर पानी डालो, ठीक है, यानी कि पाँच किलो White Cement में पौने चार लीटर पानी आप डालो, पाँच किलो White Cement में बिल्कुल आपका घोल बन जाएगा। अब जैसे ही आपका घोल बन जाए उसे दस मिनट तक रखिए, ताकि White Cement के अंदर जितने भी पॉलीमर है वो चारों तरफ से फैल जाए और जितने भी बबल्स होता है वो दोस्तों उड़ जाए। आप आपकी दीवारों पर, बाहरी दीवारों का दीवार थोड़ा गीला गीला है, पानी बिल्कुल भी सूख चुका है, थोड़ी गीला गीला है, चलेगा। आपको White Cement को अप्लाई करना है, ठीक है। White Cement apply कैसे करेंगे? कभी भी गलती से रोलर से अप्लाई मत करना भैया, जैसे ही रोलर आप डुबाएंगे और अप्लाई करेंगे तो चिपक जाने का काम करेगा, ठीक है। तो White Cement आपको चार इंच वाला ब्रश से ही करना है। तो पहला कोट हमें वर्टिकल मोड पर अप्लाई करना है, खड़ा करके ऐसे ऐसे करके हमें पहला कोट White Cement का अप्लाई करना है। आप चाहे तो ऐसे भी कर सकता है व्हाइट पहला कोट हॉरिजॉन्टल मोड पर, ताकि डबल कोट में हमें वर्टिकल मोड पर करना पड़े। अब White Cement में हमें डीडीएल का फेविकोल भी ऐड करना ही करना है बाहरी दीवारों पर। इससे फायदा आपको ये होगा कि आपकी एक तो White Cement और जो आपका डीडीएल का फेविकोल है और प्लास्टिक के बीच में एक अच्छा पकड़ हो जाएगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि फेविकोल ग्लू है और ग्लू का काम ही होता है चिपकना, लाइक लाइम वॉश हो या फिर White Cement, भैया ग्लू देने से उसमें जान आ जाता है, ठीक है। कभी भी पापड़ी बनने का या फिर हाथ में ऐसे करने से कुछ भी नहीं आता है, ठीक है। अब पहला कोट आपने अप्लाई कर दिया, करने की बाद चाहे तो आप लोग पाँच छः घंटा बाद डबल कोट कर सकता है, या फिर अगले दिन आके एक दिन छोड़कर आप लोग आके फिर दोबारा उसको White Cement कर सकता है। अब जैसे डबल कोट करेंगे, डबल कोट अगर एक दिन बाद आप लोग करेंगे तो सबसे पहले दीवार को फिर पानी से भिगो दो, भिगोने के बाद फिर डबल कोट आप लोग शुरू करो, मिक्सिंग रेशियो सेम रहेगा। डीडीएल का फेविकोल आपको डालना कितना है, लाइक एक 50 किलो White Cement की बैग में आप दो लीटर डीडीएल का फेविकॉल मिक्स कर सकता है। आप उसी हिसाब से रेशियो बना ले लेना, 50 किलो में डेढ़ से दो लीटर आप डीडीएल का फेविकॉल मिक्स कर सकता है। ठीक है, आप लोग कहेंगे कि भैया इसमें डॉक्टर फिक्सिट मिक्स कर देंगे, डॉक्टर फिक्सिट बिल्कुल मिक्स कर नहीं करना। डॉक्टर मिक्सी फिक्सिट मिक्स करने से वाटर प्रूफिंग का काम नहीं बनेगा। ठीक है, अब आपने डबल कोट भी सेम प्रोसेस जैसे मिक्सिंग रेशियो या फिर डीडीएल का रेशियो, फेविकॉल का रेशियो करके सेकेंड कोट आपने अप्लाई कर दिया। अब जैसे सेकेंड कोट अप्लाई हो गया, अब कहानी यहाँ से शुरू होता है। जैसे आपका प्लास्टर हो जाने के बाद दीवारों पर जिस तरह से आप लोग पानी का छिड़काव करता है, तराई क्यूरिंग करता है ना, पाँच से लेकर छः दिन तक आपको कम से कम White Cement पर क्यूरिंग करना होगा। हमने शुरुआत में क्या बताया कि White Cement भले इसका कलर जो है वो सफ़ेद ही हो और हमारा जो ब्लैक सीमेंट है, ग्रे सीमेंट है, उसका कलर ग्रे हो, लेकिन दोनों का काम दोस्तों एक जैसा ही करता है। दोनों ही सीमेंट है, White Cement या ग्रे सीमेंट, दोनों ही तभी पकड़ में आता है जब उसमें पानी का छिड़काव समय समय पर किया जाता है। ठीक है, अब जैसे ही आपने डबल पाँच से छः दिन पानी White Cement पर अप्लाई कर दिया, फिर भैया लिख के रख लो कि आने वाले सालों पर वो आपका जो दीवार है वो काफ़ी लंबे समय तक चलेगा। और कुछ भी अगर प्रॉब्लम क्रिएट हो तो हमें कमेंट करके बोलो कि भैया आपकी बताया गया स्टेप से हमने White Cement को अप्लाई किया और हमें प्रॉब्लम मिला। अगर आपकी दीवारों पर सीलेंट वगैरह नहीं है तो, क्योंकि दोस्तों जो White Cement होता है वो प्रॉपर तरीके से सीलेंट वाटर प्रूफिंग बिल्कुल नहीं होता है। तो अगर आपकी दीवार सही है तो वो लंबी छलांग लगाएगा, बहुत साल तक रुक जाएगा दोस्तों। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।